देखिए, ये आरोप लगातार हम लोगों का विपक्ष का रहा है कि राम का नाम लेकर के जो चंदा लिया जाता है, ये जो ट्रस्ट के नाम पर किया जाता है, तो लोगों को, भक्तों को ठगने का काम हो रहा है। और जो लोग राजनीतिक दल के BJP राम भक्त होने का दावा करती है, तो अभी जब जितना चंदा पहले लिया गया राम मंदिर के नाम पर, उसका तो कहीं कोई हिसाब किताब है नहीं। तो इस तरह से लोगों को और भगवान के नाम पर भी भाजपा वाले लोग लूट रहे हैं। ये बात लगातार हमारे नेता आदरणीय लालू प्रसाद जी भी कहते रहे। आज भी हम लोगों का ये आरोप है और इसमें दम है।
कपिल सिब्बल ने कांग्रेस के पुनरुत्थान का आह्वान करते हुए कहा है कि जल्दी संगठनात्मक चुनाव की जरूरत है।
देखिए, कपिल सिब्बल जी ने जो बात कांग्रेस के लिए कही अपनी पार्टी के लिए, ये कांग्रेस का अंदरूनी मामला है। हर पार्टी में अभिव्यक्ति की आज़ादी सबको है। लोकतांत्रिक व्यवस्था में आप अपनी बात, अगर कुछ सुधार के लिए कोई राय दे रहा है नेता, कपिल सिब्बल वरिष्ठ नेता हैं, तो वो अपनी पार्टी में अपनी राय व्यक्त कर रहे हैं, इसको अन्यथा लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। कांग्रेस पार्टी कैसे मजबूत हो, इसके लिए वो लोग प्रयास कर रहे हैं।
राजस्थान में भी कांग्रेस में उथल पुथल है। सचिन पायलट को लेकर के सचिन पायलट रुष्ट दिखाई दे रहे हैं। इसको लेकर के भाजपा ने कहा है कि भारत को प्राथमिकता देने वाले के लिए पार्टी खुली है, अपनी विचारधारा को इंडिया फर्स्ट में बदले और भाजपा में आए।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का ये फार्मूला, अब ये दांव उनका उल्टा पड़ने लगा है। मुकुल राय प्रकरण ने BJP को सबक जरूर सिखा दिया है। अभी और लंबी फहरिस्त है, जो लोग टीएमसी छोड़कर BJP में गए थे वो सारे लोग वापस आना चाह रहे हैं टीएमसी में। मुकुल राय एक बड़ा चेहरा है, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष BJP के बनाए गए थे। तो ये जो BJP बटोर रही है लोगों को, आज स्वर्गीय माधवराव सिंधिया जी के पुत्र ज्योतिरादित्य सिंधिया जी तो चले गए, लेकिन क्या मिल गया? आखिर सचिन पायलट जी अभी डिप्टी सीएम हैं, केंद्र में मंत्री रहे, सांसद रहे, तो दिया तो कांग्रेस ही ना। तो BJP इस तरह से प्रलोभन दे करके लोगों को जोड़ तोड़ खरीद फरोख्त करके ही सरकार चलाती है और अभी भी लोगों को आमंत्रित कर करके बुला रही है। तो BJP का ये दांव अब उल्टा पड़ेगा। सचिन पायलट जी के ऊपर पहले भी इन्होंने डोरे डाले, कामयाबी नहीं हाथ लगी, अब फिर डोरे डाल रही है। सचिन पायलट जी को तय करना है। जो लोग गए हैं वो पछता रहे हैं। अभी टीएमसी से जो लोग BJP में गए वो पछता रहे हैं। Bihar के ही एनडीए के आदरणीय मांझी जी महागठबंधन छोड़कर एनडीए में गए तो पछता रहे हैं। मुकेश सहनी जी गए वो पछता रहे हैं, रोज उनका बयान आ रहा है। तो ये जो राजनीति BJP की है, ये खेल अब उनका नहीं चलेगा, अब इनका दांव उल्टा पड़ेगा।
लगातार पेट्रोलियम पदार्थों में बढ़ोतरी, प्राइस बढ़ोतरी को लेकर के धर्मेंद्र प्रधान, पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा है कि मैं स्वीकार करता हूं कि मौजूदा हालात में ईंधन की कीमतों से लोग काफ़ी परेशान हैं, लेकिन केंद्र और राज्य सरकार एक साल में टीकों पर 35,000 करोड़ रुपए से अधिक खर्च करने जा रही है। ऐसे कठिन समय में हम कल्याणकारी योजनाओं पर खर्च करने के लिए पैसे बचा रहे हैं।
देखिए, ये दलील किसी के गले नहीं उतरेगी पेट्रोलियम मंत्री जी का। आज आप कोरोना के नाम पर पीएम केयर फंड हो, सांसद निधि हो, सारे जगह से आपने इकट्ठा किया, लेकिन दूसरी लहर में सब हवा हवाई साबित हुआ। आपने जो राशि उगाही की उसका हुआ क्या? तो अब आप जब महंगाई चरम पर है, पेट्रोल डीजल के दाम शतक पार कर चुके हैं, 100 के पार हो गया। अब पेट्रोलियम के मंत्री हैं आदरणीय धर्मेंद्र प्रधान जी, वो इस तरह का दलील दे रहे हैं। सारे चीज़ों को आप महंगाई की मार से लोग परेशान हैं। पहले लोगों के थाली से दाल गायब हुआ, अब सब्जी गायब हो गया, अब गरीबों का थाली खाली है। ये सरकार ने पहले कोरोना काल में ताली और थाली पिटवा दिया। आदरणीय प्रधानमंत्री जी, तो कोरोना के नाम पर आप पेट्रोल और डीजल के दाम को 100, सरसों तेल के दाम को 200 पार कर देंगे और ये दलील देंगे, ये किसी के गले के नीचे नहीं उतरेगी, क्योंकि अर्थव्यवस्था चरमरा गई है और सरकार की कोई ना प्लानिंग है। सरकार का ठोस अगर प्लानिंग होता तो ये हालत नहीं होते।
राष्ट्रीय लोक दल के प्रमुख हैं जयंत चौधरी, उन्होंने कहा है कि यूपी चुनाव में लव जिहाद, गाय आतंक, गाय टेरर, ये सब नहीं चलेगा, किसान मुद्दे सर्वोच्च रहेंगे।
नहीं, उन्होंने सही कहा है। देखिए, वो किसान के नेता हैं और ये बात बंगाल के चुनाव में दिखा। बंगाल में धर्म के आधार पर वोटों का ध्रुवीकरण करने का प्रयास BJP ने जी भर कर किया। इसके बाद भी क्या हालत BJP की हुई सबने देखा, सत्ता हासिल नहीं हो सकी। उत्तर प्रदेश महत्वपूर्ण चुनाव है, राज्य है देश का, और 2024 में लोकसभा का फाइनल होगा, उसके पहले ये क्वार्टर फाइनल माना जाएगा। तो उत्तर प्रदेश पर निगाहें सबकी है और जो नौजवान किसान सब वहाँ परेशान हैं। और BJP का अंदरूनी कलह भी योगी आदित्यनाथ के लिए, जो दिल्ली का केंद्रीय नेतृत्व है BJP का, आरएसएस का, ये सब के अंदर खींचतान चल रही है। इसलिए वो जोड़ तोड़ फिर बंगाल वाली कहानी यूपी में दोहरा रहे हैं। अभी जितिन प्रसाद जी को शामिल कराया है, लेकिन BJP के भी कई बड़े नेता यूपी में अभी BJP छोड़ेंगे। तो BJP की नाव यूपी में डूबनी तय है। इस बार बंगाल की कहानी यूपी में दोहराई जाएगी। इसलिए अब BJP को ना किसान साथ है, ना नौजवान साथ है, ना मजदूर साथ है, ना गरीब साथ है। अब BJP के से लोगों का मोह भंग होता जा रहा है और जो बंगाल में दिखा लोगों का मूड मिजाज, वो यूपी में भी दिखेगा।